हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा और स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे अपने चैनल पूजा के किचन में। आज हम सिंपल से इंग्रेडिएंट्स के साथ बनने वाली ये मिठाई की रेसिपी देखने वाले। इसके लिए मैंने ना खोया का यूज़ किया है, ना गैस का। काफ़ी सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ मैंने इसे बनाया है। आज हम इसे बनाते हैं। इसे देखने पर ये बिल्कुल बाज़ार की मिठाई जैसी दिख रही है। इसे बनाना इतना आसान है कि इसे कोई भी इजीली बना सकता है। तो चलो हम इस रेसिपी को बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक मिक्सर का पॉट ले लिया है और उसमें डालेंगे हम एक कप डेसिकेटेड कोकोनट। आप इसे नारियल का बुरादा भी कह सकते हैं। आपको ये किसी भी ग्रॉसरी शॉप पर आराम से मिल जाएगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप सूखे नारियल का ऊपर का छिलका उतार कर बारीक पीस कर यूज़ कर सकते हैं। अब हम उसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। हमें इसकी क्वांटिटी नारियल के बुरादे से आधी रखनी है। इसके वजह से मिठाई का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब हम उसमें डालेंगे शुगर। इसकी क्वांटिटी मिल्क पाउडर से आधी रखनी है। यहाँ पर मैंने मेजरिंग कप का यूज़ किया है और अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप किसी भी एक कटोरी को सेट करके उसी से सारी चीज़ें ले सकते हैं। आधा टेबलस्पून हम डालेंगे इसमें इलायची पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से पीस लेंगे। एकदम बारीक हमें इसका पाउडर बनाना है। आप एक बार चेक कर ले, अगर इसमें कोई क्रिस्टल है तो आप इसे एक बार छन्नी से छान लें। हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे एक बाउल में। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच दूध। यहाँ पर मेरे पास थोड़ी मलाई थी तो मैं उसका भी यूज़ कर रही हूँ। अब हम इसका एक डो लगा लेंगे। ये ज़्यादा गीला ना हो, इसका आप ज़रूर से ध्यान दें। इस तरह से मसलते हुए हम इसका एक डो लगा लेंगे, कुछ इस तरह से। यहाँ पर हमारा डो बनके रेडी है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब हमें एक मिक्सर का पॉट लेना है और उसमें हम डालेंगे काजू, थोड़े से बादाम और आधा कप हम डालेंगे मिल्क पाउडर और दो चम्मच हम डालेंगे यहाँ पर नारियल का बुरादा और दो चम्मच हम डालेंगे शुगर। और इन सब का हमें एक बारीक पाउडर बना लेना है कुछ इस तरह से। अब हम इसे अलग से बाउल में निकाल लेंगे। बाउल में निकालने पर एक मिनट के लिए आप इसे इस तरह से मिक्स कर लें। अब हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ टेबलस्पून दूध और वापस से इसे इस तरह से मसल लेंगे। यहाँ पर हम डालेंगे फूड कलर। मैंने यहाँ पे ऑरेंज वाले कलर का यूज़ किया है, आप यहाँ पर कोई भी कलर का यूज़ कर सकते हो। अब हम इसका एक डो लगा लेंगे और इसे अच्छे से मसल लेंगे। इसका अच्छे से ऑरेंज कलर भी दिख रहा है। यहाँ पर हमारी मिठाई की स्टफिंग बनकर रेडी है। अब चलते हैं मेन प्रोसेस के ओर। यहाँ पर दोनों डो हमारे रेडी है। अब हम ऑरेंज वाले के छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे। बॉल्स को बनाते समय थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे बनाएंगे तो ये फटेंगे नहीं।
यहाँ पर ऑरेंज वाले सारे बॉल बनकर रेडी है। यहाँ पर हम अच्छे से हैंड वॉश कर लेंगे ताकि ऑरेंज वाला पार्ट वाइट पर लगकर मिठाई ख़राब ना हो। अब हम वाइट पार्ट की इस तरह की छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ऑयल दिख रहा है। हमने कोई भी घी का यूज़ यहाँ पर नहीं किया था, लेकिन नारियल के बुरादे के वजह से यहाँ पर इसमें से ऑयल रिलीज़ हो रहा है। अब हम इस तरह से इसकी एक टिकिया बना लेंगे। ऑरेंज वाला पार्ट इसमें आ जाए, इतनी बड़ी टिकिया हमें बनानी है। और इसे इस तरह से जैसा हम मोदक को करते हैं उसी तरह से करना है और इस तरह से पैक कर देना है। अब हम इसे मसलते हुए मिठाई को शेप दे देंगे। हाथों को थोड़ा प्रेस करते हुए इसे इस तरह का हम शेप दे देंगे। यहाँ पर और एक मिठाई हम बनाकर देखते हैं। काफ़ी कम चीज़ों के साथ आसानी से बनने वाली रेसिपी है। आप इस त्यौहार इसे ज़रूर ट्राई करें। आप चाहे तो इस तरह से इसे प्रेस करते हुए शेप दे सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी ये परफेक्ट बनी है। यहाँ पर हमारी सारी मिठाई रेडी है। अब हम इसे थोड़ा सा डेकोरेट करते हैं ताकि ये बिल्कुल बाज़ार जैसी दिखे। यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से सिल्वर वर्क लगा लूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बाज़ार जैसी दिख रही है। अब हम इसे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ में डेकोरेट करेंगे ताकि ये और अच्छी लगे। यहाँ पर मैंने पिस्ता लिया है और उसे पीसेस में काट कर इस तरह से इस पर लगा दूँगी। आप चाहे तो इसे प्लेन भी रख सकते हैं। यहाँ पर हमारी मिठाई बनकर रेडी है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.